जी, राम राम, नमस्कार आप सभी को। तो आइए दोस्तों, आप सभी के लिए आज मैं एक और भर्ती की अपडेट लेकर आ रहा हूँ। हालाँकि आपने शॉर्ट नोट्स तो देखा होगा, यानी नोटिफिकेशन देखा होगा आपने। ये डिपार्टमेंट Rajasthan High court से सिस्टम असिस्टेंट के पदों पर भर्ती निकल कर आ रही है, जिसकी संपूर्ण डिटेल के साथ में ये मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसमें ऑनलाइन फॉर्म की तिथि जो है वो क्या है, योग्यता क्या है, आयु क्या है, सिलेबस किस क्या होने वाला है, इसमें पैटर्न क्या होगा, जो पाठ्यक्रम है, एग्जाम किस मोड में होने वाला है, सारी बातें अपन इस वीडियो में करने वाले हैं, सेशन में करने वाले हैं। आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अगर देखिए आप किसी भी भर्ती परीक्षा की तैयारी नहीं कर रहे हैं अभी और आपने कंप्यूटर में कोई डिप्लोमा कर रखा है तो वाकई में ये भर्ती आपके लिए बेहद ही उचित समय में आई है। तो आइए दोस्तों बात करते हैं इस वीडियो में पूरी भर्ती की डिटेल के बारे में। देखिए, सिस्टम असिस्टेंट के रिक्त पदों पर सीधी भर्ती हेतु प्रतियोगी परीक्षा 2023 राजस्थान उच्च न्यायालय जोधपुर द्वारा राजस्थान उच्च न्यायालय कर्मचारी सेवा सेवा नियम 2002 की बात करें के प्रावधानों के अंतर्गत राजस्थान उच्च न्यायालय हेतु सिस्टम असिस्टेंट के पदों पर भर्ती निकल कर आ रही है। ठीक है, आगे हम बात करें यहाँ पे पोस्ट की बात करें, कैटेगरी वाइज जो करंट वैकेंसीज है, यहाँ पे देखो वीडियो अगर लंबी भी बने तो आप स्किप कर लेना, अगर आपको ये सारी चीज़ें देखने में इंटरेस्ट नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं वीडियो को, है ना, मतलब आगे डॉट डॉट करके वो स्किप वाला जो होता है। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें, टोटल आपके लिए 230 पोस्ट पर भर्ती निकल कर आ रही है। जनरल की बात करें 50 पोस्ट है, ठीक है, टोटल जनरल की, क्लियर, ओके। अगर हम बात करें यहाँ पे जनरल में भी देखिए, ये तो आपके देखो, हाँ ये अनरिजर्व्ड है, ठीक है, अनरिजर्व्ड है, ये ई डब्ल्यू एस है और ये एस सी है, ठीक है, ये O B C N C L है और ये एस टी है। तो इस प्रकार से जो कुल जनरल में जो पोस्ट है वो पचासी पोस्ट है, ये अलग अलग है ना, जनरल मेल है, फीमेल है, विडो है ना, डिवोर्स है, ये अलग अलग है इस प्रकार से। ऐसे ही यहाँ पे कुल जो ई डब्ल्यू एस के लिए तेईस पोस्ट है, एस सी के लिए छत्तीस पोस्ट है कुल। जैसे S T S C male की बात करें बाईस है, फीमेल की आठ है, विडो की दो है, डिवोर्स की कुछ जीरो है, इस प्रकार से। एस टी की बात करें कुल सत्ताईस पोस्ट है और ओबीसी कुल अड़तालीस पोस्ट है, और बात करें एमबीसी एनसीएल की तो कुल ग्यारह पोस्ट है। तो इस प्रकार से ये कैटेगरी वाइज पोस्ट हमने बात करी। दोस्तों यहाँ पे जो है रिजर्वेशन जो हॉरिजॉन्टल है उनके लिए अलग से है, जैसे पीडब्ल्यूडी वगैरह के लिए, तो आप इसको भी देख सकते हैं। अब बात करते हैं अपन आयु से रिलेटेड, यानी इसमें उम्र सीमा क्या है, ठीक है, आयु सीमा क्या है। आयु सीमा की अगर बात करी जाती है तो आयु सीमा आपकी रखी गई है 18 वर्ष से लेकर 40 वर्ष तक आयु सीमा रखी गई है। मोटी मोटी अगर बात करें तो आप कम से कम 18 वर्ष होने चाहिए और हाईएस्ट आपके लिए आयु का प्रावधान रखा गया 40 वर्ष। ऐसा नहीं हो कि आप 40 वर्ष से ज़्यादा हो और ऐसा ना हो कि 18 वर्ष से आप कम हो। काउंटिंग करी जा रही है एक एक दो हज़ार पच्चीस तक, आप सभी समझदार है, काउंटिंग कर सकते हैं।
ठीक है, अब देखो इसमें एज रिलैक्सेशन इसमें कुछ अलग डिफरेंट टाइप का दिया हुआ है। डिवोर्स और अगर बात करें विधवा में, उसमें एज रिलैक्सेशन नहीं है। बाकी किसी में पाँच वर्ष का है तो किसी में दो वर्ष का है। आ, ये जो है ना इसकी पीडीएफ ये लगभग दस रिलैक्सेशन के बारे में बताया गया है। ये आपको पीडीएफ में सारी जानकारी मिल जाएगी। पीडीएफ की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप कंप्लीट पीडीएफ को जरूर से जरूर देख लीजिएगा। दोस्तों मैं बता दूं इस भर्ती में किसी भी प्रकार का सीईटी वगैरह लागू नहीं है, सीधी भर्ती है। आपका एग्जाम होगा, एग्जाम के बाद में टेस्ट होगा। ठीक है, ये सारी बातें अपन इस वीडियो में करने वाले हैं। देखिए परीक्षा शुल्क की, की बात करें तो एग्जामिनेशन जो फीस है वो सामान्य वर्ग के लिए, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए, अति पिछड़ा वर्ग के लिए, ठीक है, सात सौ पचास रुपये फीस है। कितनी है? सात सौ पचास रुपये फॉर्म फीस है। राजस्थान राज्य के अन्य पिछड़ा वर्ग, नॉन क्रिमिनल वर्ग की बात करें छह सौ रुपये है, छह सौ रुपये फीस है। और राजस्थान राज्य के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और दिव्यांग के लिए साढ़े चार सौ रुपये फीस है। तो ये भी अगर बात करें तो ज़्यादा ही है, कम फीस नहीं है। ठीक है, आवेदन करने की समय सीमा की बात करें दोस्तों, ऑनलाइन आवेदन करने की समय सीमा जो है वो चार एक दो हज़ार चौबीस से फॉर्म शुरू हो रहे हैं, यानी कि चार जनवरी से आपके फॉर्म शुरू हो रहे हैं, चार जनवरी दो हज़ार चौबीस से। और कब तक चलने वाले हैं फॉर्म आपके? देखो दोपहर एक बजे से, चार जनवरी को दोपहर एक बजे से दिनांक तीन दो यानी कि तीन फरवरी तक, तीन तीन फरवरी तक आपके फॉर्म भरे जाएंगे, जो कि मोटी मोटी बात करें तो एक माह आपको फॉर्म भरने में दिया जाएगा कुल। ठीक है, ये रात को बारह बजे तक नहीं बल्कि पाँच बजे तक है, समय से पहले ही अपना फॉर्म भर लेवे। ऑनलाइन परीक्षा शुल्क जमा करने की तिथि की बात करें तो वो सेम ही है, एक दिन आगे है, लेकिन आपको फॉर्म भरते वक्त ही है जो अपना ऑनलाइन शुल्क दे देना होता है। चलिए बात करते हैं न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता की। दोस्तों अभी तक आप में मतलब सस्पेंस था कि इसमें योग्यता क्या है। मैंने आपको शुरू में ही बता दिया कि अगर आपके पास कंप्यूटर डिप्लोमा है तो आप इसमें बेशक आवेदन कर सकते हैं। अब क्या क्या होना चाहिए देखिए, अगर आप बीई या बीटेक या बीएससी कंप्यूटर में करे हुए हैं, कंप्यूटर साइंस में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। आपने अगर पीजीडीसीए किया हुआ है तो आप इसमें एलिजिबल है। अगर आपने ए लेवल किया हुआ है, है ना, ए लेवल जो कोर्स है D O E A C C के द्वारा करवाया जाता है, या आपने ए लेवल कोर्स, देखो पीजीडीसीए एक वर्ष का होता है, ठीक है, अगर आपके चल रहा है तो आप आवेदन कर सकते हैं। और ए लेवल जो है ये भी अगर आपके चल रहा है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, ये एक एक वर्ष के ही कोर्स है, ज्यादा नहीं है, एक एक वर्ष के कोर्स है। ठीक है, अगर आपके पास देखो तीन वर्ष का कंप्यूटर साइंस में डिप्लोमा है कोई भी, ठीक है, तीन वर्ष का डिप्लोमा है, या फिर engineering, computer application, information technology, किसी में भी अगर तीन वर्ष का डिप्लोमा है तो आप इसमें अप्लाई बेशक कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता।
या तो आपके पास पॉलिटेक्निक डिप्लोमा हो, मतलब आईटी क्षेत्र में ही भर्ती है और आईटी से रिलेटेड ही आपसे डिप्लोमा या डिग्री मांगी जा रही है। बात यह है। अब बात करते हैं लिखित परीक्षा के आयोजन की विधि, मेथड ऑफ रिटन एग्जाम जो है, इसका क्या पार्ट ए पार्ट बी, ये तो आपका क्या होगा, रिटन होगा। देखिए ठीक है, पार्ट ए में 80 सवाल आएँगे और पार्ट बी में आपके 20 सवाल आएँगे। 80 सवाल ये बात कर लेते हैं अपन complete. Written test will be conducted through O M R answer sheet. Written test जो होगा वो ओ एम आर के माध्यम से होगा आपका, ठीक है, कोई कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम नहीं है। और no negative marking, negative marking इसमें आपके नहीं है। और जो रिटर्न जो आपका देखो फाइनल मेरिट निकलने वाली है ना, वो क्या होगी, mark obtained in the written test shall be uh, counted for the final process of selection। तो ये अपन बात करते हैं आगे किस किस को शामिल किया जाएगा इसमें, देखते हैं। देखिए सबसे पहले बात करें यहाँ पे सिलेबस की, पाठ्यक्रम की, तो ये विस्तृत तो मैं आपको अलग से एक वीडियो दे दूंगा विस्तृत के लिए, ठीक है। विस्तृत जिसमें सिलेबस हम बात करने वाले हैं अलग से मैं आपको वीडियो दूंगा, लेकिन इसमें हम शॉर्ट में बात करें, सेक्शन जो ए है, सेक्शन ए में तो आपका रिटन टेस्ट है, सेक्शन बी में आपका जो है क्या है स्किल टेस्ट यानी टाइपिंग टेस्ट है, और सेक्शन सी में इंटरव्यू भी है। जी हाँ बिल्कुल। तो name of paper, mark of maximum marks, देखो एस सी एस टी, देखिए बात करें पार्ट ए में आपका कंप्यूटर नॉलेज है, कंप्लीट कंप्यूटर साइंस है, जिसमें लैंग्वेजेस का रोल जो है हमेशा के लिए ज़्यादा रहता तो होगा, फंडामेंटल भी है, है ना, I T C, I C T भी है, सब कुछ जो है कंप्यूटर के कुल 80 नंबर होंगे, 80 प्रश्न, सॉरी नंबर का होगा कंप्यूटर, ठीक है। ये आपके 45 for other candidate minimum marks, 45 marks आपको लाने जरूरी है, ठीक है। 80 मार्क्स में से 80 नंबर में से आपको 45 लाना आवश्यक है, इसमें ये देखने वाली बात होगी, है ना। और पार्ट बी में आपका एक तो राजस्थान देखो जी के है एक तो, ठीक है, जी के में क्या है, जनरल अवेयरनेस में करंट अफेयर्स है, राजस्थान की हिस्ट्री, कल्चर और जियोग्राफी है, ठीक है, एक बात हो जाती है। और दूसरा जो है आपका इंग्लिश सब्जेक्ट है, ठीक है, इंग्लिश के भी दस, देखो दस क्वेश्चन जी के आएंगे और दस क्वेश्चन आएंगे इंग्लिश के, तो इस प्रकार से बीस प्रश्न है, ठीक है। कुल दोनों को मिला के अस्सी में से नहीं, सॉरी सौ में से है ना, यहाँ पे ये सौ है, तो सौ में से आपको पैंतालीस कम से कम लाना जरूरी है दोनों को मिला के, ठीक है, ओके। और एससी और एसटी और पीएच कैंडिडेट के लिए चालीस मार्क्स जो है मैक्सिमम करे हुए हैं कि भाई इतने तो मिनिमम आना ही चाहिए, और दो घंटे का ये आपका रिटन टेस्ट होगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं ये आपका सेक्शन बी जो है written test on computer, computer पर आपका ये टेस्ट होगा। पेपर फर्स्ट स्पीड टेस्ट आंका जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एफिशिएंसी जिसमें Microsoft Word, Excel, power point वगैरह आपको करवाया जाएगा, एक्सेल और पावर वर्ड ओनली। हिंदी की बात करें, हिंदी लैंग्वेज की जो टाइपिंग होगी वो पाँच मिनट की होगी आपके लिए, मैक्सिमम मार्क्स जो है पच्चीस है। और आपको देखो बात करें मिनिमम मार्क्स साढ़े बाईस तो लाने होंगे सभी कैंडिडेट्स को, एस सी, एस टी और पी एच को बीस नंबर लाने होंगे। उसी प्रकार से इंग्लिश का होगा पाँच मिनट का, जिसमें से पच्चीस मार्क्स का होगा, वो सेम सेम क्राइटेरिया है। और पेपर टू इसमें बात करें तो एफिशिएंसी टेस्ट होगा, जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और एक्सेल में आपसे वो करवाया जाएगा काम। तो इसमें बीस मिनट का होगा, पचास मैक्सिमम मार्क्स होंगे, बीस बाईस सेम है ना, उसी प्रकार से। तो इस प्रकार से ये आपका सेक्शन सी आता है और सेक्शन सी में आपका होगा इंटरव्यू, पर्सनल इंटरव्यू होगा जो कि बीस मार्क्स का होगा, ठीक है, बीस नंबर का होगा आपका इंटरव्यू। तो कुल मिलाकर जो मेरिट बनने वाली है, मेरिट बनेगी आपके सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी तीनों को मिलाकर। तो इस प्रकार से इसमें मेरिट बनने वाली है। अब आप, आपके मन में क्या विचार आ रहा है, वो मेरे मन में भी आ रहा है कि इसमें इंटरव्यू है तो क्या हो सकता है। खैर हमें गलत जो है don't mind, ठीक है। चलिए बात आती है अपने यहाँ पे नोट्स की। दोस्तों आपको देखो, वैसे आप ऐसा करें, नोटिफिकेशन की पीडीएफ आपको चाहिए तो आप वेबसाइट से विजिट कर सकते हैं। वेबसाइट पर RAJASTHAN CLASSES डॉट इन आपकी अपनी वेबसाइट है, इसमें आप जाओगे तो लेटेस्ट पोस्ट में आपको आपकी अपनी जो है नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सीधी बात, प्ले स्टोर ऐप से आप जीके के नोट्स डाउनलोड कर सकते हैं। अपना प्ले स्टोर पर ऐप है जिसका नाम है राजस्थान तीन सौ साठ। यहाँ पर आपको कंप्लीट जो है एमसीक्यूज बेस में, पीडीएफ नोट्स प्रोवाइड करवाए गए हैं। हालाँकि यहाँ पर भी है टेस्ट वगैरह तो ठीक है, क्विज वगैरह है RAJASTHAN CLASSES की वेबसाइट पर, लेकिन आप अगर इच्छुक हैं तो वहाँ से देख सकते हैं, वहाँ तो फ्री है और यहाँ पे पेड है, ठीक है। टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन जरूर करें, आपको नोट्स चाहिए तो आप हमें उस नंबर पर मैसेज भी कर सकते हैं। ऑल the best आप सभी को, और मैं नई वीडियो में लेकर आ रहा हूँ आपका सिलेबस, जुड़े रहिएगा हमारे साथ। और पहली बार है चैनल पर आप तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और इस वैकेंसी को अपने दोस्तों के साथ साझा करना ना भूलें। जय हिंद, वंदे मातरम।